ओ भाई यकीन नहीं हुआ मुझे कि रोडीज में ये भाई साहब आने वाले हैं। ऑनेस्टली बताऊं कि मैं रोडीज का जो ये सीजन देखने के लिए जा रहा था और जो गया हूं उसके पीछे का रीजन है ashneer grover। तू दोगला है, ये दोगलापन है भाई। ये चीज जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद सुनने को मिल जाएगा और मैं देखने को मिलेगा, पर जब मैं गया तो ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं। I think कि वो शायद एज अ होस्ट मतलब नहीं होंगे, एज अ गेस्ट होंगे शायद। पर मैं अभी बात करने वाला हूँ कि इस सीजन में गया है thara bhai joginder। <laughs> वो भाई साहब गए और मैं लिटरली लेट करके आराम से देख रहा था, उठ करके बैठ गया, भाई ये आया है और मतलब ये अफवाहें नहीं थी, ये सच्ची में गया है। मतलब कई बार सुना है न्यूज नियॉन मैन की तरफ से, न्यूज बॉय की तरफ से, लेकिन यार सच्ची में आएगा ये मुझे नहीं पता था, क्योंकि रियलिटी शो में थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है इन्फॉर्मेशन का और लोग उसको सही मान के चलते हैं। तो भाई मैं थोड़ा लेट हूँ, एक हफ्ता लेट हूँ, लेकिन मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ। रोडीज को मैं फर्स्ट टाइम पूरा देखूंगा जस्ट फॉर you guys, कि आप लोग इसको बहुत अच्छे से पसंद करते हो कि भाई रोडीज देखना है। और मैं सच बताऊं तो मैं ऑडिशन तक का ही साथी हूं, मैं हमेशा ऑडिशन ऑडिशन तक ही देखता हूं क्योंकि वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहता है। और इस बार पता नहीं क्यों काफी शरीफाना सा माहौल लग रहा है, मतलब सोनू सूद बैठे हुए, दूसरी तरफ में जो है मतलब अपना प्रिंस बैठा हुआ है, गौतम गुलाटी बैठा हुआ है और बीच में जो है अपने रिया चक्रवर्ती बैठी हुई है। आफ्टर लॉन्ग कंट्रोवर्सी अभी जो है वो दिख रही है। तो भाई मुझे काफी एकदम शरीफाना सा माहौल लगा। और वहां पे जब आए भाई अपना thara bhai joginder, तो आने के बाद में उससे यही पूछा गया कि तुम क्या करते हो ऐसा। पता है सेलिब्रिटी लोगों को ना ये बहुत अंदर में चुभता है कि साला हमने इतना मेहनत किया, हमने इतना टैलेंट दिखाया, उसके बाद से हमें ये सक्सेस मिला है, साला तुमने ऐसा क्या उखाड़ लिया यार जो यहाँ तक पहुंच गए। मैंने ये चीज नोटिस किया है, जितनी भी सेलिब्रिटी होते हैं ना वो इन लोगों को जाके उंगली करते हैं कि भाई आप क्या करते हो। जैसे कि अंजलि अरोड़ा को जो है कंगना रनौत ने पूछ लिया था कि तुम यहाँ तक क्यों पहुंची, ऐसा क्या करती हो, लोग तुम्हारे इतने मतलब पीछे पागल क्यों है। तो उससे भी पूछा जाता है, यहाँ से यहाँ पे भी पूछा जाता है। तो यहाँ पे भाई साहब कहते हैं कि सर मैं कर लेता हूँ थोड़ा बहुत। उसके ऐसे उसको फोन पकड़ा दिया जाता है और उस फोन के साथ में भाई साहब जो करते हैं वही रेगुलर वाला कर जाते हैं। बहुत सारी चीज ऐसे रहते हैं जहां पे वो बात क्लियर करने वाला होता है, उससे पहले जो है बात मुड़ जाती है, मतलब कुछ चल रहा होता है कहीं पे जाके खत्म हो जा रहा होता है, क्योंकि उससे पहले वाला जो कंटेस्टेंट आता है वो भाई साहब भी ऐसे बोलते हैं कि मैं इतना चेंज क्यों हुआ, उसके बारे में कहा जाता है कि मेरी सिस्टर के वजह से, सिस्टर की डेथ हुई, लेकिन चेंज कहाँ हुआ, what was the reason, sister का कहाँ से इसमें हाथ आया, नहीं बताया, पूरा का पूरा खत्म कर दिया। हो सकता है बहुत ही ज्यादा आपत्तिजनक हो जो कि पब्लिक में नहीं बता सकते, तो दे कट इट आउट। हो सकता है यहाँ पे भी वही हो। अब thara bhai joginder ने जो है उसका जब इंटरव्यू चल रहा था, जो उसका ऑडिशन चल रहा था, उसके पीछे से दूसरा बंदा आता है और बोला जाता है कि आपका जो काम आसान करने के लिए दूसरे को बुलाया जा रहा है, वो बंदा आके लिटरली लिटरली वो कह देता है जो कि thara bhai joginder हमेशा कहता है कि thara bhai joginder इतना कि किसी ने सोची ना होगी। तो भाई <laughs> बंदा भड़क जाता है, he he was not able to, मतलब वो रेडी ही नहीं था यार कि वो हैंडल कर ले उस सिचुएशन को। वो सीधा ए, ए भाई तू ऐसा नहीं बोल सकता, मतलब वही वाली हरकत चालू कर दी जो वो क्लाउड पाने के लिए कर रहा था। और पता नहीं क्यों यार जब ऑडिशन एंड एंड तक पहुंचा तो ऐसा लगा कि नहीं कर सकता वो, उसको सेलेक्ट नहीं किया है, तीनों ने इनकार कर दिया है, सोनू सूद सर ने उसको सेलेक्ट कर लिया बॉस। अब मुझे पता उसके पीछे का रीजन क्या है, क्योंकि उसने जो है बच्चों की हेल्प करने के बारे में सोचा था और सोनू सर को भी जो है उन्होंने टैग कर दिया था। तो Thara Bhai Joginder now in Roadies, तो भाई देखने में मजा आएगा कि भाई साहब की जब सनकेगी तो बोलेगा बवंडर, बवंडर आएगा, बवंडर। तो भाई वो देखने में मजा आएगा। मैं उसी चीज के लिए अभी मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ, देखना चाहता हूँ ये बंदा किस हद तक जाता है। और अभी जो है ये तो ऑडिशन वाला राउंड है, थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल में किया। एक बार तो मुझे फील हुआ कि ये बंदा बहुत सीख सिखा करके आया है कि क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, जजेस से कैसे बिहेवियर दिखाना है अपना, किस तरह से बिहेव करना है, और साथ वाले बंदे को जो है किस हद तक उंगली कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑडिशन है वो लात मार के निकाले जा सकते हैं। तो इस रीजन की वजह से मुझे काफी मजा आया। सच बताऊं तो भाई मैं एकदम बम्ड हो गया हूं कि भाई अब देखने में मजा आएगा और अब मजा आने वाला है, क्योंकि ये दो रियलिटी शो है जो कि एकदम अंबानी साहब अपने जियो सिनेमा में लाने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बताया कि किस तरह से सीजन टू पे आने वाले बिग बॉस ओटीटी सीजन टू में कौन कौन लोग आने वाले हैं, और उसके बाद से एक कॉन्ट्रोवर्शियल नाम आने वाला है जो कि नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और ये एक दूसरा शो है जो आप सबको पता है mtv roadies. मैं राघव को मिस कर रहा हूँ, मैं रण विजय को मिस कर रहा हूँ, एंड समहाउ कहीं ना कहीं रफ्तार को मिस कर रहा हूँ, क्योंकि ये लोग जो होते हैं ना बहुत अच्छे से चीर फाड़ करते हैं और देखने में मजा आता है। लेकिन यहाँ पे मामला थोड़ा शरीफाना हो गया। सोनू सूद सर का एक अपना इमेज है, उस इमेज को किसी भी हिसाब से वो हिलाना नहीं चाहते। वहीं पे रिया चक्रवर्ती अभी जो है वो देखा जाए थोड़ी दबी कुचली सी है कि भाई अभी अभी मैं निकल कर गया हूँ, कुछ ऐसा नहीं कर सकती जिसकी वजह से मेरे ऊपर मैं बम्बू हो जाए, ठीक है। और Gautam Gulati he is the handsome hunk man, वो अभी अपने ऊपर में कुछ नहीं लेना चाहता। जब एक ट्रांसजेंडर आती है और उसके साथ में जब उसको सेलेक्ट करने की बारी आती है, his reaction was literally अभी क्या करूं, ऐसा रिएक्शन था। तो भाई अलग लेवल पे चल रहा है, थोड़ा सा मतलब इमेज को कंट्रोल करते हुए चल रहा है। राघव को बुला के लाओ माँ के किसी एक एपिसोड के लिए तो लेकर आओ, बवाल मचा करके जाएगा। और ये जो बवंडर है, बवंडर को राघव से मिलाओ, मतलब <laughs> गंजा और बवंडर मिलेगा ना, बहुत मजा आएगा। जियो सिनेमा में ना बहुत दबा के पब्लिक आएगी, वो वाली यूथ आएगी दबा करके। तो that was my honest reaction this particular episode के लिए जो भी था मैंने बताया। मेरे अंदर में जो एकदम ऑनेस्ट वाला था, जो रियल वाला था, वही मैंने निकाल के बताया। आप बताओ आपको कैसा लगा ये वाला एपिसोड। और इससे पहले के दो मैंने देखे नहीं है, देखूंगा, वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं अभी कैरी फॉरवर्ड करना चाहता हूँ आगे के एपिसोड्स को। तो बने रहो चैनल पे, मिलेगा आपको रिएक्शन। मैं कुछ भी ढका ढुका मसाला लगा के या फिर अंदर में शुगर कोट होकर के मैं कुछ बोलूं, नेवर। जो होना है होएगा, चलेगा, because I always be honest और हमेशा से रहूं, आगे भी रहूंगा। आप अपना देखो, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो। चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ यार, काफी टाइम के बाद मैं आया हूँ व्यूज छापने के लिए।